हेलो दोस्तों, आप अगर मेलामाइन या फिर PU Polish करवाने के बारे में सोच रहे हो किसी भी आपके फर्नीचर पर, तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि इसका जो मिक्सिंग रेशियो है वो क्या है। तो दोस्तों मिक्सिंग रेशियो आप अच्छे से जो कॉन्ट्रैक्टर होते हैं वो मिक्स नहीं करेंगे या फिर कोई गड़बड़ करेंगे या फिर कोई और थिनर यूज़ करेंगे तो उसकी फिनिशिंग नहीं आती है अच्छे से, उतना बरकरार नहीं रहता है। तो आज की video में मैं वही आपको बताऊंगा कौन सी मिक्स करना चाहिए और किस तरह से मिक्सिंग रेशियो है वो आपको लिए है। तो सबसे पहले दोस्तों आप देख सकते हो मैंने पीयू लेकर है, सॉरी पीयू जो सीलर है वो यूज़ करता हूँ और उसके बाद मैंने उसका ही वुड टेक का ए वन गोल्ड जो यूनिवर्स थिनर है वो यूज़ किया है, ताकि ये दोनों का जो पीयू का सेम है वो उसके अंदर बरकरार रहे और हमें फिनिशिंग अच्छे से मिले। और दोस्तों आप जब भी मार्केट में लेने जाओगे पीयू की कोई भी सीलर या फिर पीयू मैट पीयू ग्लोसी, तो उसके अंदर आपको यही थिनर देंगे। और दोस्तों दोस्तों आप ये देख सकते हो कि मैंने एक हंड्रेड एम एल का जो बॉटल थी उसको काट के उसको नाप करने के लिए, वो मेजरमेंट करने के लिए ले लिया है। अभी सबसे पहले मैं ये डब्बे को अच्छे से खोल लेता हूँ और फिर आपको दिखाता हूँ किस तरह से अंदर दिखता है। दोस्तों आपको ये सब ध्यान रखना होता है क्योंकि अगर आप करवा रहे हो और जो कॉन्ट्रैक्टर है वो अच्छे से नहीं करेंगे तो लास्ट में आपका ही नुकसान है, इसलिए ये सब आपको अच्छे से ध्यान रखना होता है और आपको हो सके तो सामने खड़े होकर ये सब मिक्सिंग या फिर वो सब करवाना चाहिए। उसके बाद मैंने दोस्तों हार्डनर खोला है। हार्डनर की जो सील होती है काफ़ी टाइट होती है, इसलिए दोस्तों ये टाइट होती है ताकि जब हम ये यूज़ करें और उसके बाद टाइट करें तो एयर लीकेज ना हो। और दोस्तों एयर लीकेज हो जाएगी तो ये जो हार्डनर है वो काफ़ी जल्दी सूखने लगता है, दो दिन में आपका पूरा वेस्ट हो जाएगा। इसलिए जब भी आप बंद करो तो भी उसे अच्छे से टाइट फिट बंद करना। उसके बाद जो इसका बेस है उसे हमने अच्छे से मिक्स करना है। मिक्स करने के लिए मैं रॉड का यूज़ कर रहा हूँ, अगर आप चाहो तो लकड़ी का यूज़ करके अच्छे से मिक्स कर सकते हो। इसके अंदर दोस्तों आप देख सकते हो फोर जेम वन का रेशियो लिखा हुआ है। ये रेशियो आपको हमेशा मेंटेन करना है और करवाना भी है। फोर जेम वन यानी कि अगर आपको पाँच लीटर कलर बनवाना है तो उसके अंदर चार लीटर हमें बेस लेना है और एक लीटर हमें हार्डनर लेना है। सिंपल भाषा में मैं बताऊँ आपको कि सौ एम एल के उदाहरण से मैं आपको समझाता हूँ। अगर आपको सौ एम एल मटेरियल बनाना है तो अस्सी एम एल आपको बेस लेना है और बीस एम एल आपको हार्डनर लेना है। उसी तरह से दोनों को अच्छे से पहले मिक्स कर लेना है। जैसे कि आप देख सकते हो मैंने हार्डनर और पीयू दोनों को अच्छे से बेस को मिक्स कर लिया है। उसके बाद दोनों को ढक्कन है उसे भी हमने अच्छे से टाइट फिट बंद कर लिए। उसके बाद दोनों के ढक्कन है उसे भी हमने अच्छे से टाइट फिट कर लिए। और उसके बाद थिनर कितना ऐड करना है वो भी डब्बे पे लिखा होता है, तो उसके अंदर लिखा हुआ है कि पंद्रह से तीस परसेंट आप थिनर ऐड कर सकते हो, यानी कि आपने जितना मटेरियल बनाया है उस हिसाब से आपको ऐड करना होता है। अभी हमने हंड्रेड एम एल मिला है तो हम उसमें पंद्रह से बीस एम एल ही थिनर डालेंगे और फिर उसे अच्छे से मिक्स करेंगे।
जैसे ही मिक्स हो जाए उसके बाद उसे यहाँ पे आप देख सकते हो कि 15 से 20 मिनट या फिर 30 मिनट इसे ऐसे ही रखने देना है। आप यहाँ पे पॉज करके देख सकते हो। उसे रखना इसलिए क्योंकि हमने हिलाया तो बबल वगैरह है वो सब अच्छे से बैठ जाए और हमारी फिनिशिंग मिल जाए हमें। उसके बाद में ये लकड़ी पर आपको ये जो अभी हमने PU Sealer बनाया वो लगा के अप्लाई करके दिखाने वाला हूँ ताकि आपको भी समझ में आ जाए। और दोस्तों एक बार और मैं बताना चाहूँगा, ये आप यूज़ करो तो ब्रश या फिर कपड़े से अप्लाई नहीं करना है, इसे हमेशा स्प्रे गन की मदद से अप्लाई करना है ताकि जो पीयू या फिर मेलामाइन की फिनिशिंग होती है वो स्प्रे से बहुत अच्छी से आती है, इसीलिए हमने स्प्रे यूज़ करना है। तो मैं आपको एक Table पे यूज़ करके दिखा देता हूँ, छोटा सा Table है उसके ऊपर। तो दोस्तों कुछ इस तरह से हमें गन चलानी है और फिर हमें जो हमारे सीलर है वो अप्लाई करना है। दोस्तों अगर आपको गन किस तरह से चलानी है वो सब सीखना है तो ऊपर मैं आई बटन में एक video दूंगा, वहाँ पे मैंने डिटेल में दिखाया है कि गन को किस तरह से चलाते हैं और क्या क्या सेटिंग होती है गन की, ताकि हमारी जो फिनिशिंग है वो काफ़ी अच्छे से आए। वो video पूरा देखना तो आपको गन चलाना सीख जाओगे। उसके बाद अगर पॉलिश के बारे में भी आपको अलग अलग जानना है, कितने तरह की पॉलिश होती है, हर पॉलिश कहाँ पे यूज़ होती है, तो उसके लिए भी ऊपर video आपको मिल जाएगा, या फिर चैनल पे एक बार जो हमारी पूरी प्लेलिस्ट बनी हुई है पॉलिश के, Wood Polish के ऊपर, वो भी जाके आप देख सकते हो। और दोस्तों ये हमारा हो चुका है, तो हमने एक तरफ से लेग पकड़ के उसको पलटा दिया है ताकि हमारा जो सभी तरह से अच्छे से फिनिशिंग हो जाए और हमारा कंप्लीट हो जाए। दोस्तों ये PU Sealer है। सीलर हमने इसलिए लगाना होता है कि जब भी हम पीयू का कुछ भी करो, ग्लोसी या फिर मैट फिनिश, तो उससे पहले हमें अच्छे से वुड की प्रिपरेशन और शाइनिंग जो उसकी सैंडिंग वर्क है वो कंप्लीट करना होता है। तो एक बार तो हमने वुड को सैंडिंग कर दिया, उसके बाद हम सीलर लगाएंगे। तो सीलर लगाने के बाद हमें जहाँ पे भी गड्ढे या फिर पुट्टी की होती है वो अच्छे से छुप जाते हैं और फिर पीयू बहुत अच्छी तरह से एकदम स्मूथली सैंडिंग होता है। तो ये हमारे ध्यान में रहे, इसलिए हमें ये करना होता है। जैसे ही हमारा ये काम कंप्लीट हो जाए उसके बाद इसे हमें सूखने देना होता है। चार से छः घंटे इसे सूखने दो और उसके बाद इसे सैंडिंग वर्क कर सकते हो और उसके बाद आप PU Polish कर सकते हो। दोस्तों आप देख सकते हो कि पीयू इतना अच्छे से दिख रहा है तो ये सूखने के बाद कितना अच्छे से दिखेगा। दोस्तों ये video पसंद आए तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना। यही था आज का video. Bye bye.